दो दिन पहले तक इंदौर में मीडिया पर गुस्सा होते दिखाए दिये कमलनाथ अब भोपाल में कुछ चिंता में दिखाए दिये कमलनाथ की चिंता की वज़ा है 230 विधानसभा सीटो वाली मद्रपदेश विधानसभा के लिए टिकेट मांगते 4000 उमिद्वार इन 4000 उमिद्वारों की टिकेट दावेदारी पर कमलनाथ ने क्या कहा सुनिये 4000 लोगों ने दावेदारी करिये उससे ज्यादा इन में से एक नहीं कहता है मैं हारने बाला हूँ सब कहते हैं हम जीतने वाले पर क्या ही अपना वाट जीतता है अपना गाउं जीतता है यह प्रश्ण है और चुनाव में समझता हूं एक तरफ जहां कमनलाथ टिकेट दावेदारों से वाड और गाउं जीतने पर सवाल कर रहे थे तो वहीं दूसरी तरफ भोपाल में उनके ही सरकारी बंगले पर संजीव सकसेना के समर्थन में हजारों के संख्या में महिलाएं टिकेट मांगने पहुँच गई संजीव सकसेना ने 2018 विधानसबा चुनाओं में भी कॉंग्रेस की तरफ से टिकेट की दावेदारी की थी लेकिन कॉंग्रेस ने भोपाल दक्षिन पश्चिम से PC शर्मा को टिकेट दिया था अब जब चुनाओं को कुछी समय बचा है ऐसे में टिकेट के दावेदार टिकेट पाने के लिए हर मुम्किन कोशिश करते दिखाई दे रहे हैं लेकिन उमिदवार लाख दावे कर ले जितनी चाहे उतनी ताकत दिखा ले पर टिकेट किसे मिलेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा पर टेपाईब मिलेगा पतो आने वाला वक्त है पाने वाला वक्त हैं